Sachchidanand learning channel में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। कक्षा बारहवीं शिक्षा शास्त्र 2024 का बहुत ही इंपॉर्टेंट ये प्रश्न पत्र हमारे द्वारा तैयार किया गया है। निश्चित तौर पर ऐसे क्वेश्चन आपको यूपी बोर्ड के एग्जाम शिक्षा शास्त्र में जरूर देखने को मिलेगा। पूरे प्रश्न को आप अच्छे से समझ कर जाइए, पूरे के आंसर भी हमने कवर किया है। और हमारे चैनल पर यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, इससे हमें उत्प्रेरणा मिलती है। अब देखिए पहला बहुविकल्पी प्रश्न, सही विकल्प, वैदिक काल में विद्यार्थी कहाँ शिक्षा ग्रहण करते थे? देखिए उस समय गुरुकुल हुआ करता था, ये आपका सेकंड वाला राइट हो जाएगा गुरुकुल। निम्न में बुद्धि के द्वितत्व सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? स्पीयरमैन जी थे। थर्ड वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छे से शोधित करके 2024 के देखते हुए, प्रीवियस पेपर को देखते हुए बनाया गया है। निम्न में कौन सा मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का क्षेत्र, मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का क्षेत्र मानसिक रोगियों का अध्ययन होता है, मानसिक रोगियों का पहला वाला राइट हो जाएगा। देखिए निम्न में से कौन सा अमूर्त पुरस्कार है? अमूर्त पुरस्कार पूछ रहा है, अमूर्त पुरस्कार में प्रशंसा को रखा गया, फोर्थ वाला विकल्प इसमें राइट हो जाएगा। अंगा का देखिए ध्वनि प्रदूषण निम्न में से किस संवेदी अंग से संबंधित है? कान से, जैसा कि होता है कान से, सेकंड वाला राइट हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, निश्चित उत्तरी प्रश्न एक एक अंक के, कोठारी आयोग, दूसरा प्रश्न, कोठारी आयोग को किस नाम से जानते हैं? देखिए कोठारी आयोग 1964 में शुरू हुआ था, इसे राष्ट्रीय शिक्षा आयोग ने जो लाया था उसी के नाम से जानते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के नाम से जानते हैं। अथवा, अथवा क्वेश्चन हमने इसलिए दिया है कि ताकि अच्छे से प्रिपेयर हो आपका। दूसरे देखिए बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो जानते हैं पंडित मदन मोहन मालवीय जी थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पर्यावरण, अगला क्वेश्चन, पर्यावरण क्या है? देखिए हमारे आसपास का जो आवरण है उसी को पर्यावरण करते हैं, जिसमें जन जीवन, सभी वस्तुएं, पेड़ पौधे रहते हैं। परिधन आवरण, आसपास के चारों तरफ का जो घिरा हुआ परिवेश है। पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को। अथवा सर्व शिक्षा अभियान किस स्तर की शिक्षा से संबंधित है? ये प्राइमरी लेवल, प्राथमिक स्तर के शिक्षा से संबंधित है। चौथा प्रश्न देखिए, प्राचीन काल में उच्च शिक्षा प्राप्त स्त्रियों को क्या कहा जाता था? उनको विदुषी बोलते थे। अथवा सामाजिक दक्षता की शैक्षिक उद्देश्य किसने दिया था? और ये जो देखिए उस समय जो केंद्रीय शिक्षा सलाहकार, सलाहकार हुआ करते थे उन्हीं के द्वारा ये दिया गया था। और अगला है मनोविश्लेषण के जनक कौन है? सिगमंड फ्रायड, बहुत ही महत्वपूर्ण, सिगमंड फ्रायड हैं। अथवा निर्देशन से क्या तात्पर्य है? देखिए शैक्षिक निर्देशन के अंतर्गत छात्रों को क्या करते हैं? छात्रों को उनकी रुचियों और प्रवृत्तियों के अनुकूल जो विषय है या पाठ्यक्रम है चुनने की आज़ादी होती है या चुनने में सहायता दी जाती है, यही निर्देशन है। अगला है रुचि के किसी प्रकार का नाम लिखिए। देखिए रुचि, रुचि जो है ना ये जन्मजात होती है, जन्मजात रुचि होती है और अर्जित रुचि होती है, बहुत इंपॉर्टेंट। अगला है भारत में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 11 नवंबर को मनाया जाता है। अगला देखिए, अति लघुत्तरीय प्रश्न चार चार अंक के दिए गए, बुद्धि के किसी एक सिद्धांत का वर्णन कीजिए। किसी एक सिद्धांत को देखिए, बुद्धि जो है ना, ये स्पीयरमैन ने अपने द्विखंड सिद्धांत में बताया था। उन्होंने बताया था कि इसके प्रमुख दो सिद्धांत होते हैं। पहला सामान्य तत्व, सामान्य तत्व मानसिक कार्य में सहायक होते हैं जो सामान्य तत्व होते हैं, और दूसरा एक विशिष्ट तत्व होते हैं जो कि विशिष्ट कार्य में ही सहायक होते हैं, जैसे मशीनरी का काम, कला का कार्य, अन्य कार्यों में रुचि। अगला दिया कि वैदिक काल में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन को आप समझ के जाइए। वैदिक काल में शिक्षा के चार दोष, उस समय क्या होता था कि धर्म का अत्यधिक महत्व दिया जाता था और जो आम लोग हैं, सामान्य लोग हैं, उनके लिए शिक्षा का उपेक्षा की जाती थी। शूद्रों की शिक्षा की अवहेलना होती थी, स्त्री शिक्षा की लोग अनादर करते थे, नहीं मानते थे कि स्त्रियों को शिक्षा दिया जाए। आठवां प्रश्न देखिए, मानसिक स्वास्थ्य का अर्थ और इसके लक्षण पूछ रहा है। मानसिक स्वास्थ्य, अ, क्या स्वास्थ्य है? हेडफील्ड ने बताया था मानसिक स्वास्थ्य के संदर्भ में। उन्होंने बताया था कि मानसिक स्वास्थ्य संपूर्ण व्यक्तित्व का संपूर्ण सामंजस्य के साथ कार्य करना होता है, नहीं सामंजस्य स्थापित करना बहुत ही जरूरी है। अथवा दिया गांधी जी के अनुसार शिक्षा के चार उद्देश्य। देखिए इसमें क्वेश्चन पूछा था कि इसके लक्षण भी बताना। मानसिक जो स्वास्थ्य है उसमें मानसिक स्वास्थ्य की जो मूल प्रवृत्तियां होती है, इच्छाएं होती हैं, शक्ति होती है, पूर्ण अभिव्यक्ति होती है, उसी पे मानसिक स्वास्थ्य उसका निर्भर करता है। गांधी जी के अनुसार शिक्षा के चार उद्देश्य, देखिए चरित्र का विकास करो, आदर्श नागरिकता का विकास करो, आत्मबोध करो और संस्कृति का विकास करो। गांधी जी का ये उल्लेख था, उनका उद्देश्य था शिक्षा का। अथवा पर्यावरण की चार समस्या, जी हाँ पर्यावरण के सामने आज तो बहुत। नौवां देखिए इसमें छूट रहा है कि दंड एवं रुचि से क्या समझते हैं। देखिए रुचि पहले दंड, जो दंड होता है अवांछनीय व्यवहार को दूर करने के लिए किसी भी व्यक्ति को जब दंडात्मक सजा दी जाती है तो उसको हम, वो शारीरिक मानसिक कोई भी हो सकता है सजा, उसी को दंड कहा जाता है। और रुचि क्या होती है, जो जेम्स ड्रेवर थे उन्होंने बताया कि रुचि अपने गत्यात्मक रूप में एक मनोवृत्ति है। फिर आगे देखिए पर्यावरण की चार समस्याएं। हाँ, विद्यालय में पर्यावरण शिक्षा का समुचित प्रबंधन नहीं हो रहा है, फिर पर्यावरण के प्रति लोग उतना जागरूक भी नहीं है, फिर जो है नगरीय सभ्यता का विकास हो रहा है धीरे धीरे, और भौतिकवादी संस्कृति का ज़्यादा प्रचार प्रसार हो रहा है, लोग पर्यावरण के प्रति बहुत कम ध्यान दे रहे हैं। दसवां प्रश्न है, अभिप्रेरणा क्या है, इसके कार्य बताना है। देखिए जो लावेल जी थे उन्होंने बताया था कि जो अभिप्रेरणा है वो आवश्यकता के अनुसार प्रारंभ होती है। यदि जहाँ पे आपको आवश्यकता पड़ेगी वहीं कार्य शुरू हो जाएगा और ये कार्य को जन्म देती है। और इसमें क्या करते हैं, प्रेरित होकर के जो बच्चे हैं ना कार्य को पूरा भी करते हैं। और इसमें पूछा है कि इसके कार्य बताना है, तो प्रेरणा से ही व्यक्ति आजकल सीखते हैं, अभिप्रेरित होते हैं, और प्रेरणा से ही लक्ष्य की प्राप्ति होती है और इसी से ज्ञान की प्राप्ति होती है। बौद्ध काल में अगला क्वेश्चन, अथवा बौद्ध काल में स्थापित दो विश्वविद्यालय का नाम बताना। उस समय नालंदा विश्वविद्यालय था, विक्रमशिला विश्वविद्यालय था।
ग्यारह देखिए, बौद्धकालीन शिक्षा की चार विशेषताओं को बताना है। बौद्धकालीन शिक्षा जो होती थी उस समय कठोर अनुशासन से मुक्ति थी, उसमें शिक्षा राज्य के संरक्षण में होती थी, गुरु और शिष्य के बीच गहरा संबंध होता था, शिक्षा में व्यापकता का जो है जरूर उस समय अभाव होता था। अगला देखिए, अथवा में भाषा एवं धर्म की शिक्षा के संदर्भ में मालवीय जी के विचारों को प्रस्तुत करना। भाषा और धर्म की शिक्षा में जो मालवीय जी थे उन्होंने उन्होंने क्या किया था, उस समय संस्कृत भाषा पर ज़्यादा ज़्यादा जोर दिए थे, इसीलिए तो बनारस में हिंदू विश्वविद्यालय बनवाए थे और वैदिक सभ्यता एवं संस्कृति के आधार पर उन्होंने धार्मिक शिक्षा का पर ज़्यादा जोर दिया, बल दिया था। अगला है कि डॉक्टर एनी बेसेंट के अनुसार शिक्षा के प्रमुख शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य पूछ रहा है। डॉक्टर एनी बेसेंट जो थी उन्होंने बताया कि अच्छे नागरिकों का जो है निर्माण किया जाए, फिर शारीरिक प्रशिक्षण दिया जाए, संवेगों का परीक्षण हो, मस्तिष्क का प्रशिक्षण हो, ये डॉक्टर बेसेंट जी ने बताया था। हर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है यूपी बोर्ड की दृष्टि से। प्राकृतिक आपदा क्या है? देखिए, आपदा का अर्थ संकट से, विपत्ति से होता है और प्रकृति द्वारा जो उत्पन्न आपदा होती है उसी को तो प्राकृतिक आपदा बोलते हैं। जैसे सूखा है, बाढ़ है, भूकंप है, ज्वालामुखी, ये सब प्राकृतिक आपदा है। लघुत्तरीय प्रश्न यहाँ से देखिए, लघुत्तरीय प्रश्न बौद्धकालीन शिक्षण विधियों का उल्लेख करना है। बौद्धकालीन जो शिक्षण विधियाँ थी सभी का आप डिटेल में देख करके जाइएगा। वाद विवाद होता था, सम्मेलन होती थी, प्रतियोगिताएं होती थी और प्रवचन होता था, प्रश्नोत्तरी होता था, भ्रमण और निरीक्षण किया जाता था उस वक्त। फिर आगे देखिए पूछा है उपलब्धि परीक्षण क्या है, उद्देश्य बताइए। तो थर्नाडाइक ने जो दिया था, थर्नाडाइक के अनुसार यदि हमें कोई विशेष शिक्षा ले रहे हैं तो हमें जो भी शिक्षा हमने ग्रहण किया, हमने क्या सीखा उस शिक्षा से, ये जो है थर्नाडाइक ने इसके संदर्भ में बोला था, जो उपलब्धि परीक्षण है, इसी को उपलब्धि परीक्षण भी कहते हैं। और इसका पर्पस क्या था, उद्देश्य क्या था कि व्यक्ति को विषय के अनुसार अध्यापन किया जाता था और सामान्य उच्च जो है सामान्य से उच्च स्तर की जो विधियाँ होती शिक्षण में उसका उपयोग किया जाता था। विद्यार्थियों की योग्यता का भी पता लगाया जाता था, बौद्धिक स्तर का पता चलता था, विद्यालयी जो कार्यक्रम होते थे उसमें मूल्यांकन होता था, छात्रों को अध्ययन करने में प्रेरणा दी जाती थी उस वक्त उपलब्धि परीक्षण के अंतर्गत। प्रश्न चौदह है, भूकंप आपदा प्रबंधन को समझाइए। देखिए भूकंप भूकंप आपदा, यह आपदा मानव के बस का तो होता नहीं है, कब आ जाए कोई गारंटी नहीं है। जापान जैसे शहरों में यदा कदा कभी बहुत बार आते हैं, तो उस समय सावधानी ये देखना चाहिए कि भवन निर्माण जो बनाया जा रहा है आजकल वो भूकंप रोधी बनना चाहिए और हल्के मटेरियल का मटेरियल का प्रयोग करें ताकि हल्का रहे, कोई विनाशकारी न प्रभाव। माई बाई दबे यदि दुर्घटना होती है तो घायलों का इलाज कराइए, उनको अस्पताल तक पहुँचिए। फिर आगे पूछ रहा है अथवा में नवोदय विद्यालय पर टिप्पणी लिखना है। उन्नीस सौ छियासी में नवोदय विद्यालय शुरू किया गया था, राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो आई थी और नए विद्यालयों को लेकर के आई थी, उसमें प्रतिभाशाली बच्चों को नामांकन किया जाता है, होनहार बच्चे आते हैं, बच्चों का पूरा मार्गदर्शन होता है, उनके चरित्र का विकास होता है, कौशल का, मौलिकता का, नवीनता का, समानता का, ये पूरा आप अच्छे से समझ के जाइए। पंद्रहवां।
गांधी जी के शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत पूछ रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट। गांधी जी का बहुत ही परम विचार था, ईश्वर में अटल विश्वास करते थे, तन मन से आप मानो, आत्मा ही परमात्मा होती है, जीवन दर्शन थे उनके, सत्य बोलो, अहिंसा को अपनाओ, निर्भय रहो, सत्याग्रह बताए थे। पर्यावरणीय प्रदूषण, सोलह क्वेश्चन पर्यावरणीय प्रदूषण को रोकने के रोकने के विभिन्न उपाय के बारे में पूछ रहा है। देखिए, कल कारखाने आप स्थापित करते हैं, उनकी जो चिमनियाँ होती है बहुत ऊंचा उठाइए, उसमें धुआं रोधक यंत्र का प्रयोग करना होगा। कूड़े कचरे को इधर उधर मत भेजिए फेंकिए, बल्कि एक गड्ढा बनाइए और गड्ढे में कंपोस्ट खाद बनवा दीजिए, बायोगैस में प्रयोग कर दीजिए। और प्रदूषक जो कारक होते हैं, कीटनाशक होते हैं, उनको कम यूज करिए, प्रदूषकों को नष्ट करना सोचिए, अपमार्जक मलमूत्र कचरा पानी में मत बहाइए, लकड़ी डीजल ईंधन का कम प्रयोग करिए, गाड़ियों का संरक्षण करिए, गाड़ियों में ऐसे यंत्र लगाइए कि जिससे ईंधन जो है कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन मोनोऑक्साइड कम फैले। सत्रह देखिए, प्रौढ़ शिक्षा की प्रमुख समस्याएँ एवं निराकरण बोल रहा है। देखिए, प्रौढ़ शिक्षा तो देश में चल रहा है, लेकिन उसमें जो उसकी मेन समस्याएँ रही है, अध्यापकों की कमी रहा, प्रशिक्षित अध्यापक की कमी है, साधनों की कमी है, छुआछूत भी होता है, पाठशाला दूर दूर होते हैं, उतना होते नहीं, आर्थिक भी संकट होती है और नियमित अवकाश की कमी होती है, सरकारी कर्मचारियों की उदासीनता भी होती है इसमें। तो निराकरण यही है कि अच्छे टीचर रखे जाए, प्रशिक्षित टीचर रखे जाए और प्रौढ़ शिक्षालयों की व्यवस्था किया जाए, गांव के निकट हो, बड़े पैमाने पर इसको लाना होगा, तभी ये सुधर पाएगा। अगला है जनसंख्या शिक्षा से क्या समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। जनसंख्या शिक्षा का मतलब जैसे किंडरमैन ने बताया था कि जनसंख्या शिक्षा एक प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा विद्यार्थी जनसंख्या के प्रति थोड़ा सा जागरूक होते हैं और जनसंख्या की प्रकृति, अर्थ, कारक और परिणाम इसके बारे में उनको समझ में आती है, उसके प्रभाव उसके बारे में आप जा, जानते हैं कि किस तरह से बढ़ रही है, कैसे नियंत्रण होना है। उसमें तमाम समस्याएँ भी होती हैं। अशिक्षित अभिभावक लोगों का कुछ अलग धारणा होता है, शिक्षकों में जागरूकता का थोड़ा अभाव होता है, जनसंख्या शिक्षा का भी अभाव होता है। जनसंख्या शिक्षा के बहुत से अन्य कारण हैं जो कि इसको डैमेज करते चले जा रहे हैं। प्रश्न उन्नीस है, विस्तृत प्रश्न है, व्यक्तित्व से क्या अभिप्राय है, व्यक्तित्व मापन की किसी विधि का प्रयोग करिए। देखिए, बोरिंग के अनुसार व्यक्ति के अपने वातावरण के साथ अपूर्व एवं अस्थायी समायोजन के योग को व्यक्तित्व कहते हैं। और वहीं मार्टन प्रिंस ने बताया था कि व्यक्तित्व सभी जन्मजात व्यवहारों, आवेगों, प्रवृत्तियों, झुकावों, आवश्यकताओं, मूल प्रवृत्तियों और अर्जित व्यवहारों का योग होता है। अलग-अलग ये बताया गया था। और इसकी जो विधियां हैं उसमें बहुत सी विधियां आत्मनिष्ठ विधि है, निरीक्षण विधि है, प्रभावशाली विधि है, वस्तु विधि है और इतिहास विधि है, व्यवहारिक विधि है, साक्षात्कार प्रणाली है। सबका आप अच्छे से पढ़ करके जाइए, डिटेल में पढ़ करके जाइए। अगला है आपदा से क्या समझते हैं, आपदा के प्रकार बताइए। देखिए, आपदा का अर्थ होता है विपत्ति से, संकट से, विनाशकारी से। जीवन में होने वाले विनाशकारी घटनाएं आपदा कहलाती है। प्रकोपित शब्द से इसको आप बता सकते हैं। बहुत ही तहस धन जन की हानि होती है इसमें आपदा। आपदा जो है दो वर्ग में बटा गया है, अप्राकृतिक आपदा और मानव मानवजनित आपदा। प्राकृतिक आपदा में जो भूतलीय आपदा होता है और वायुमंडलीय आपदा होता है। भूतलीय आपदा माने जो जमीन से संबंधित, जैसे ज्वालामुखी है, भूकंप है, भूस्खलन है। और वायुमंडलीय आपदा में जैसे आंधी तूफान है, सूखा, शीतलहर, ये जब गर्मी, ये सब है। और एक होता है मानवीय आपदा। मानवीय आपदा भी दो तरह का होता है, भौतिकवादी और जैविक आपदा। भौतिकवादी आपदा में जो है भूस्खलन है, मृदा अपरदन है, भूकंप है, ओजोन का क्षरण है, मानव द्वारा फैलता है। फिर जैविक आपदा में जनसंख्या वृद्धि होती है, जीव जंतुओं का जो विलुप्त है वो भी प्रभाव है, युद्ध भी होता है, संस्कृति भी होती है। बीसवां है बौद्ध और वैदिक काल की शिक्षा में समानता, ये समानता एवं अंतर पूछ रहा है। देखिए इसको आप अच्छे से डिटेल में पढ़ करके जाइए। बौद्धकालीन और वैदिक कालीन जो दोनों में समानता थी उसमें क्या होता था कि दोनों प्रणालियों में शिक्षण जो विधियाँ होती थी मौखिक होती थी, मौखिक लोग शिक्षा ग्रहण करते थे। और दोनों की जो दिनचर्याएँ होती थी बौद्धकालीन और वैदिक दोनों का सेम होती थी दिनचर्या। और दोनों में जो गुरु शिष्य संबंध था, स्नेह था, आध्यात्मिकता होता था, स्पिरिचुअलिटी जो होता था वो सेम होता था दोनों में। दोनों में सदाचार होता था, सरल जीवन था, उच्च विचार थे, ये सब चीज़ें दोनों में अपनाई जाती थी। और दोनों में जो डिफरेंस होता था वैदिक कालीन और बौद्धिक कालीन शिक्षा में, वैदिक कालीन शिक्षा में जो है ना गृहकुल या गुरुकुल में शिक्षा दी जाती थी, लेकिन बौद्धकालीन शिक्षा में विश्वविद्यालय होते थे उसमें शिक्षा दी जाती थी या विद्यालय स्तर में होती थी। वैदिक कालीन जो शिक्षा होती थी जो है वो छात्र परिवार के रूप में रहते थे जो छात्र होते थे, लेकिन ये बौद्धकालीन में वो संस्थागत हो जाते थे, चूँकि संस्था में जाते थे। और वैदिक काल में शिक्षक केवल ब्राह्मण ही होते थे, लेकिन बौद्धकालीन में कोई भी शिक्षक हो सकता है, किसी भी जाति का हो सकता है। वैदिक काल में क्या होता था, शिक्षा निःशुल्क होती थी, लेकिन बौद्ध काल में शिक्षा शुल्क किसी न किसी रूप में देना पड़ता था। और ये सब दोनों में अंतर और समानता थी उस वक्त। अथवा में है पंडित मदन मोहन मालवीय जी के शैक्षिक विचारों का जिक्र करना है। देखिए मालवीय जी बहुत ही तरह तरह के कार्यक्रम चलाए थे शिक्षा को लेकर के। विद्यालयी शिक्षा पर ज़्यादा उन्होंने बल दिया था और उनके शिक्षा का मेन उद्देश्य यही था कि ये जो बच्चे हैं ना ये सीखें, इनको शारीरिक विकास के बारे में बताया जाए, नैतिक और चारित्रिक निर्माण कैसे होता है इसके बारे में बताया जाए, जीविकोपार्जन कैसे करना है इसके उद्देश्य को बताया जाए, फिर आध्यात्मिक विकास भी इनका किया जाए, फिर नैतिक ये धार्मिक विकास भी किया जाए, सांस्कृतिक विकास होना चाहिए। ये सब तमाम चीज़ों के बारे में उन्होंने बताया था। प्रश्न इक्कीस बुद्धि का अर्थ स्पष्ट कीजिए, इसकी प्रमुख विशेषताओं का जिक्र करना है। बहुत ही अच्छे से इसको सब पढ़ करके आप लोग जाइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निश्चित तौर पर बोर्ड में आएगा। बुद्धि पूछ रहा है तो बुद्धि की अलग अलग परिभाषाएं दी गई थी और उसमें स्टर्न थे, उन्होंने बताया कि बुद्धि एक सामान्य क्षमता होती है जो व्यक्ति के चैतन्य रूप से अपनी विचार प्रक्रिया को नवीन आवश्यकताओं में समायोजित करने में हेल्प करती है, ठीक है। और बुद्धि की बहुत सी विशेषताओं को बताया गया था। बताया गया था कि जो बुद्धि होता है व्यक्ति को सीखने में सहायता करता है। लिंग भेद पर बुद्धि का कोई हालांकि इफेक्ट नहीं पड़ता है। बुद्धि के स्तर पर और प्रकाशन जो होते हैं वंशानुक्रम का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, वंशानुक्रम भी होता है। बुद्धि परीक्षाओं से ज्ञात हुआ है कि अधिकांश जो बच्चे होते हैं, बालक होते हैं, वो मध्यम बौद्धिक योग्यता के होते हैं। बुद्धि में ध्येय ध्येयता पाई जाती है। बुद्धि व्यक्ति को लर्निंग में सीखने के साथ साथ उनको काबिलियत भी बनाती है और यह एक स्वाभाविक जो है प्रक्रिया भी होती है बुद्धि, जो कि नेचुरली आती है। इसको आप अच्छे से डिटेल में पढ़ करके जाइए। अथवा भारत में नारी शिक्षा के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। भारत में नारियों की जो शिक्षा है काफ़ी पहले से सुधरा है, लेकिन फिर भी बहुत सी कठिनाइयाँ रही हैं। इसमें जो तमाम समस्याएं रही, जैसे निर्धनता और पिछड़ापन भी है, और सामाजिकता और रूढ़ी रूढ़ियाँ जो रूढ़िवादी कठिनाइयाँ आती हैं। फिर स्त्रियों का क्षेत्र घर तक सीमित होता है, ऐसी भी भावना होती है। फिर सरकार की भी उदासीनता होती है। फिर सामान्यतः अशिक्षा का वातावरण भी डाहता है इसमें काफ़ी हद तक। इसको डिटेल में अच्छे से समझ करके जाइए। सो वेरी वेरी थैंक्स.